नमस्कार दोस्तों, SafetyExpert चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज का टॉपिक है confined space. Confined space के इंटरव्यू के लिए हम कुछ क्वेश्चंस और आंसर्स देखने वाले हैं जो आपको सेफ्टी के इंटरव्यू के लिए काफ़ी मदद करेंगे। तो चलो वीडियो को शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है what is confined space. Confined space क्या है? तो उसका आंसर है confined space एक ऐसी जगह होती है जो वर्कर के एंट्री के लिए काफ़ी बड़ी होती है, लेकिन वहाँ एंट्री या एग्जिट करने का रास्ता लिमिटेड होता है और कंटिन्यूस ऑक्यूपेंसी के लिए डिजाइन नहीं होती, जैसे कि टैंक्स हो, साइलोस हो और ऑल्ट्स हो। दूसरा क्वेश्चन है confined space में hazard क्या होते हैं? तो उसका आंसर है confined space hazard में टॉक्सिक एटमॉस्फेयर, ऑक्सीजन की कमी, इम्प्रूवमेंट, इंटरप्टमेंट और फिजिकल hazard जैसे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट या मशीनरी इंक्लूडिंग होते हैं। आगे तीसरा क्वेश्चन, confined space एंट्री में एटमॉस्फेरिक टेस्टिंग का रोल क्या होता है? तो उसका आंसर है एटमॉस्फेरिक टेस्टिंग से oxygen level, फ्लैमेबल गैसेस और टॉक्सिक सब्सटेंसेस का पता लगाया जाता है ताकि स्पेस में एंटर करने से पहले श्योरली हो कि इन्वायरमेंट सेफ है। आगे है क्वेश्चन नंबर चार, चार, सेफ एंट्री के लिए मिनिमम oxygen level कितना होना चाहिए? सेफ ऑक्सीजन 90.5 से 23.5 के बीच में होना चाहिए। इसके नीचे या ऊपर लेवल डेंजरस माना जाता है या डेंजरस होता है। आगे है क्वेश्चन नंबर पाँच, confined space एंट्री के लिए परमिट सिस्टम क्यों जरूरी है? तो उसका आंसर है परमिट सिस्टम इंश्योर करता है कि confined space में एंट्री करने से पहले सब precautions लिए गए हैं, hazard असेसमेंट को चुका है और सब कंट्रोल्स प्लेस में है, hazard कम कर लिया है और सब precautions है, इसके लिए परमिट जरूरी है। क्वेश्चन नंबर छह, confined space एंट्री के लिए कौन सा पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होता है? तो उसका आंसर है पर्सनल प्रोटेक्टिव इंक्लूड कर सकते हैं रेस्पिरेटरी किट से, हार्नेसेस से, प्रोटेक्टिव क्लोथिंग से, ग्लोव्स है, हेलमेट से और आई प्रोटेक्शन है। और डिपेंड करता है कि अंदर कौन से टाइप्स के hazard है उसके ऊपर हम पीपीज यूज कर सकते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर सात, confined space में वेंटिलेशन कैसे काम करता है? तो उसका आंसर है वेंटिलेशन confined space में हार्मफुल गैसेस को रिमूव करता है या डाइल्यूट करता है। मैकेनिकल वेंटिलेशन जैसे कि एग्जॉस्ट फैन है, ब्लोअर्स का यूज किया जाता है फ्रेश एयर सप्लाई करने के लिए। आगे क्वेश्चन नंबर आठ, confined space ऑपरेशन में एंट्रेंट, अटेंडेंट और सुपरवाइजर का क्या रोल होता है? तो एंट्रेंट का रोल है जो वर्कर है जो confined space में जाने वाले हैं। अटेंडेंट का रोल क्या है, वो बाहर खड़ा होके जो एंट्रेंट वर्कर अंदर गए हैं उनको मॉनिटर करता है। और सुपरवाइजर का रोल है वो पर्सन जो इंश्योर करता है कि सब सेफ्टी प्रोटोकॉल फॉलो हो रहा है। यह इस तीनों का रोल है। चलो आगे क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, confined space रेस्क्यू प्लान क्या होता है और क्यों जरूरी है?
रेस्क्यू प्लान में इमरजेंसी में वर्कर को कैसे सेफली बाहर निकाला जाए इसका डिटेल्स होता है। ये जरूरी होता है कि ताकि कोई इमरजेंसी तो हो तो जल्दी और सेफली रेस्क्यू किया जा सके। आगे क्वेश्चन नंबर 10, Confined Space परमिट के लिए एलिमेंट्स क्या होते हैं? तो परमिट में Confined Space का identification, present hazard, atmospheric testing result, required PPEs, communication method और इमरजेंसी रेस्क्यू प्रोसीजर इंक्लूडिंग होते हैं। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 है, Confined Space में कंटिन्यूस एटमॉस्फेरिक मॉनिटरिंग कैसे काम करता है? तो उसका आंसर है कंटिन्यूस मॉनिटरिंग में सेंसर का यूज होता है जो एटमॉस्फेयर में चेंजेस को डिटेक्ट करते हैं ताकि अनसेफ कंडीशन को तुरंत आइडेंटिफाई किया जा सके। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12, Confined Space एंट्री में कम्युनिकेशन क्यों जरूरी होता है? तो उसका आंसर है कम्युनिकेशन इंश्योर करता है कि एंट्रेंट, अटेंडेंट और सुपरवाइजर किसी इमरजेंसी या इशू को तुरंत रिपोर्ट कर सके और टाइमली एक्शन लिया जाए। इसके लिए कम्युनिकेशन जरूरी होता है। आगे देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 है, देखो अगर Confined Space के अंदर एटमॉस्फेयर हजार्डस हो जाए तो क्या करना चाहिए? तो उसका आंसर है अगर एटमॉस्फेयर हजार्डस हो जाए तो वर्कर को तुरंत Confined Space छोड़ देना चाहिए और जब तक hazard कंट्रोल ना हो तब तक री एंटर नहीं करनी चाहिए। आगे देखिए question number 14, confined space entry के दौरान एटमॉस्फेरिक टेस्टिंग कितनी बार किया जाना चाहिए? तो टेस्टिंग को एंट्री से पहले और हर ब्रेक के बाद या जब भी कंडीशन चेंज हो तब किया जाना चाहिए। कंटिन्यूस या पीरियोडिक मॉनिटरिंग का यूज करना जरूरी है या जरूरी होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 है, परमिट रिक्वायर्ड Confined Space और नॉन परमिट Confined Space में क्या डिफरेंस होता है? तो उसका आंसर है परमिट रिक्वायर्ड Confined Space में स्पेसिफिक hazard जैसे टॉक्सिक एटमॉस्फेयर या इंगुप्लेंट का रिस्क होता है। नॉन परमिट स्पेस में ऐसी कोई हजार्डस नहीं होती जो स्ट्रिक्ट एंट्री कंट्रोल मानेंगे। आगे है question number 16, confined space entry में आइसोलेशन का रोल क्या होता है? तो आइसोलेशन का मतलब है एनर्जी सोर्सेज जैसे इलेक्ट्रिकल सिस्टम को डी एनर्जाइज करने का, लॉकआउट टैग आउट करने ताकि Confined Space में वर्कर सेफ रहे।
यह आइसोलेशन का रोल होता है। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अगर Confined Space में फ्लेमेबल गैसेस हो तो क्या करना चाहिए? तो उसका आंसर है अगर फ्लेमेबल गैसेस हो तो वेंटिलेशन का यूज करना चाहिए, इग्निशन सोर्सेस को दूर रखना चाहिए और एक्सप्लोजन प्रूफ इक्विपमेंट का यूज करना चाहिए। आगे है question number eighteen, confined space entry supervisor का क्या रोल होता है? तो उसका आंसर है सुपरवाइजर इंश्योर करता है कि एंट्री परमिट के अकॉर्डिंग हो रहा है, हजार्डस कंट्रोल में है और वर्कर सेफ्टी प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं। यह सुपरवाइजर का रोल होता है। आगे है question number nineteen, confined space entry के लिए लीगल रिक्वायरमेंट क्या होते हैं? उसका आंसर है लीगल रिक्वायरमेंट में permit system, hazard assessment, atmospheric testing, PPEs training और रेस्क्यू प्रोसीजर इंक्लूड होता है। यह चीज जरूरी है। आगे है question number twenty, confined space entry person के लिए क्या ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है? तो उसका आंसर है वर्कर्स को Confined Space ke hazards, safe work practices, emergency procedure, PPEs use और एटमॉस्फेरिक मॉनिटरिंग में ट्रेंड होना जरूरी है या उसका ट्रेनिंग देना जरूरी है। आगे है question number twenty one, confined space में इंगुल्फमेंट का रिस्क क्या होता है और इसे कैसे कंट्रोल किया जाता है? तो उसका आंसर है इंगुल्फमेंट का रिस्क होता है जब Confined Space में लिक्विड्स या सॉलिड वर्कर्स को ट्रैप या सफोकेट कर सकते हैं। इस रिस्क को कंट्रोल करने के लिए Confined Space को सिक्योर या एम्प्टी करना जरूरी होता है। आगे क्वेश्चन नंबर बाईस, नॉन एंट्री रेस्क्यू प्रीफेड क्यों होता है Confined Space में? तो उसका आंसर है नॉन एंट्री रेस्क्यू से एडिशनल रेस्क्यूकर को Confined Space ke hazard फेस नहीं करने पड़ते। रिट्राइवल लाइंस या विंचेस का यूज किया जाता है बिना Confined Space में घुस के रेस्क्यू करने के लिए। आगे question number twenty three, confined space में कौन से चार गैसेस हजार्डस मॉनिटर किया जाते हैं? तो चार गैस हजार्डस होते हैं oxygen O two, carbon monoxide CO, hydrogen sulphide H two S और एक्सप्लोजिव गैसेस जैसे मीथेन। ये चार गैस Confined Space में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, Confined Space एंट्री के बाद कौन सा डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करना जरूरी होता है? तो उसका आंसर है एंट्री के बाद परमिट को क्लोज करना जरूरी होता है, जिसमें वर्क कंप्लीशन, एटमॉस्फेयर कंडीशन और कोई इंसिडेंट या डेविएशन रिकॉर्ड किया जाते हैं। ये डॉक्यूमेंट करना जरूरी होता है। आगे आगे देखेंगे question number 25, confined space worker को एंट्री के दौरान सेफ कैसे रखा जा सकता है? तो उसका आंसर है continuous atmospheric monitoring, communication, ready rescue equipment, permit का फॉलो करना, प्रॉपर पीपीईज का यूज और वर्कर ट्रेनिंग के थ्रू सेफ्टी इंश्योर कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, जिस किसी ने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि सबसे पहला वीडियो आप तक पहुंच जाए। जल्दी मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद।